साउथ तुपरसार रस्मी का मंदाना ने कुछ समय पहले ही बॉलिवर्ड में धासू एंट्री मारी है फिल्म गुडबाय की वज़ा से रस्मी का मंदाना लागतार सुर्ख्यों में बनी हुए है अपनी फिल्म को प्रमोट करने के लिए रस्मी का मंदाना काफी महनत कर रही थी इसी दोरान रस्मी का मंदाना को कई शोज और इविंट्स में भी फिल्म गुडबाय का परचार करते हुए देखा गया था अपनी फिल्म को हीट बनाने के लिए रस्मी का मंदाने ने काफी मेनत की है यही वज़ा है जो फिल्म गुडबाय के रिलीज होते ही रस्मी का मंदाना वेकेशन पर जा पहुची है पित दिन रस्मी का मंदाना ने अपनी मालदीव वेकेशन की पहली तस्बीर फैंस के साथ साजा की थी इस तस्बीर में रस्मी का मंदाना सेलफी लेती हैं इसी बीच रस्मी का मंदाना के फैंस के बीच खलबली मच गई है फैंस को शक होने लगा है कि रस्मी का मंदाना मालदिव में अकेले वेकेशन निंजवाय नहीं कर रही है लोगों को लग रहा है कि मालदिव में रस्मी का मंदाना के साथ वीजय दिवर खोंडा भी शामिल है उस देर पहले ही रस्मी का मंदाना ने फैंस के साथ एक तस्बीर शेयर की है इस तस्बीर में रस्मी का मंदाना काला चस्मा लगा कर अपने पुल साइड ब्रिक फास का मजा लेती नजर आई फैंस दावा कर रहे हैं कि तस्वीर में रस्मी का मंदाना के चेहरे पर लगा कला चस्मा वीजय देवर कोंडा का है कुछ समय पहले हैं वीजय देवर कोंडा को यह अरपोर्ट पर स्पोर्ट किया गया था इस दोरान वीजय दिवर्खोंडा के चहर पर एचस्मा लगा दिखा था रश्मी का मंदाना की पोस्ट देखकर फैंस अंदादा लगा रहे हैं कि अपनी तस्वीर क्लिक करवाने के लिए रश्मी का मंदाना ने वीजय दिवर्खोंडा का एचस्मा उधार लिया है इससे एक बात साफ हो जाती है कि रश्मी का मंदाना और विजय दिवरकोंडा माल दिव में साथ है खवर सामने आते ही सोचल मीडिया पर हंगामा मच गया है लोगों ने रश्मी का मंदाना और विजय दिवरकोंडा की तस्वीरे शेयर करनी शुरू कर दी है इन तस्बीरों में रश्मी का मंदाना और वीज़ा दिवर कुंडा एक ही चस्मा लगाए दिख रहे हैं फिलाल इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट्स करके जरूर बताएं और भी ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें